अस्सलाम वालेकुम व्यूअर आज मैं आप लोग के साथ जो वीडियो शेयर कर रहा हूँ, इसमें दो चीज़ें हैं जिसका मैं डिफरेंट जो है वो आप लोग बता दूँगा। और अक्सर जो फ्रेश इंजीनियर होते हैं, डिप्लोमा होल्डर होते हैं, तो इंटरव्यू में उनसे ये दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं और वहाँ पे वो कंफ्यूज हो जाते हैं। एक हमारा है सब स्ट्रक्चर और एक है हमारा super structure. दूसरा जो है हमारा plinth beam और lentil beam, इनकी बीच में फ़र्क क्या है वो मैं आप लोगों के साथ जो है इस वीडियो में इंशाल्लाह जो है डिस्कस करूँगा। अब यहाँ पे जो हमारा ये जो लेवल है जहाँ पे ये पॉलीथीन शीट लगा हुआ है, मतलब ये हमारा है DPC level, floor finishing level, जिसको एफएफएल कहते हैं। इससे नीचे फाउंडेशन समेत लीन तक जितना भी ये हिस्सा है ये हमारा है सब स्ट्रक्चर। आपकी डीपीसी के टॉप लेवल, आपके plinth beam के टॉप लेवल से लेकर फाउंडेशन समेत जितना भी ये हिस्सा है ना building का, इसको कहता है सब स्ट्रक्चर। और इससे ऊपर जितना भी आपका building है, चाहे वो दो स्टोरी है, चाहे वो तीन स्टोरी है, जितना भी है, उसको कहता है super structure. और एक चीज़ ये भी आप लोगों ने जहन में रखना है कि अगर आपका कोई बेसमेंट है तो वहाँ पे अक्सर पूछा जाता है कि जी बेसमेंट जो ज़मीन से नीचे है क्या वो वहाँ पे super structure का है। तो ये जहन में रखना है कि जिधर आपका बेसमेंट का फ्लोर है वहाँ से नीचे जो आपका हिस्सा है वो आपका है सब स्ट्रक्चर, और जो वहाँ जहाँ पे फ्लोर से ऊपर जितना भी है वो आपका है super structure. दूसरा जो है plinth beam और lentil beam और साथ में है seismic bond beam, ये तीन जो है ये भी मैं क्लियर करता हूँ कि जो इस प्लेंथ लेवल पे हम चलाते हैं तो ये जो हमारा बीम है इसको हम कहते हैं plinth beam, और जो डोर ओपनिंग के ऊपर हम चलाते हैं जिस तरह ये है इसको कहते हैं lentil beam. और जो सॉलिड दीवार है जिस तरह इनके बीच में ये देखें ये वाला जो ओवरऑल हमने चलाया है ये हमारा है seismic bond beam, ठीक है। तो seismic bond beam और lentil beam तकरीबन आपकी एक ही लेवल पे चलते हैं, लेकिन उसमें भी आपके जो डोर ओपनिंग है, आपकी जो विंडो ओपनिंग है, उसमें आपका अप डाउन हो सकता है। लेकिन आपका जो सॉलिड दीवार है जहाँ पे बेसिकली उसने रेजिस्ट करना है उसको आ, आ, जो सेस्मिक जो उसके प्रेशर है उसका, तो उसके लिए जो हम इस्तेमाल करते हैं उसको हम कहते हैं seismic bond beam. और जो हमारा डोर ओपनिंग इसके ऊपर हम चलाते हैं उसको हम कहते हैं lentil beam, और जो नीचे हम एफएफएल पे चलाते हैं उसको कहते हैं plinth beam. तो ये बेसिक इसके बीच में जो है डिफरेंट है, और इंशाल्लाह उम्मीद है कि इस वीडियो के बाद आप लोगों को जो है ना इंशाल्लाह ये जो कन्फ्यूजन ये क्लियर हो जाएगा।